रिवाडी में स्कूली बच्चों ने रोट जाम करके जताया रोश। शिक्षविभाग दौरा चलाई जा रहे ही ट्रांसफर ड्राइफ पॉलिसी का बच्चे ग्रामिक कर रहे हैं विरोध। आपको बता दे कि गाउं आनंदपुर के राज के वरिष्ट माध्यमेक विद्याले में सौ से ज्यादा बच्चे पढ़ते हैं पिछले दिनों स्कूल में चार विश्चों के टीचर को बदल दिया गया है लेकिन उनकी जगए पर दूसरी टीचर्स नियक्त नहीं की इस संख्या में ग्रामीरों के साथ स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों ने पहले स्कूल के बाहर नारे वाजी करते हुए गेट पर ताला लगा दिया इसके बाद स्कूल के पास ही अप्रोच रोड पर जानिया डाल कर जाम लगा दिया जाम की सूशना मिलने के बाद पुलिस वर अन्य दिकारी मौके पर पहुँचे अधिकारी बच्चों को समझाने में जुटे बता दे की प्रदेश बर में बड़ी संख्या में पिछले कुछ दिनों से ट्रांसफर ड्राइब के तैट एक से दूसरे स्कूल में अधापकों का ट्रांसफर हुआ है रिवारी में 20 से ज को लोग के अंदर जो फोस्टिंग होई है हमारे यहां साइंस और गनित का ठीकर एक पोस्ट ही खतम कर रहे हैं तो था जो हमारी अनुम मैडम थी यह दोनों सब्जेक्ट पढ़ाती थी अभी तो नाया आएगा वो तो क्या है कि उस सब्जेक्ट के बारे में नहीं है अब के बच्चे जो साइस और जाएगा में चीजे तो यही है कि ऐसी बात नहीं है विभाग कोई निकाले अगर कोई समस्या आती है तो फिलहाल हमारी अभी सीवी होनी थी आज वो पोस्ट को नोई है तो वाग फिलहाल मुझे लग रहा है कि इस उसमें है कि किसे ने किसी समस्य आप लोगों के समझें हैं वह भाब के सामने रखी जाएंगे और हल कराने का प्रियास हमारा जारी रहेगा और और हो जाएंगे समय और प्रीजिक और अगली प्रोसेस में यह पूर्ज़वत तक टीचर नहीं आएंगे इस हाई रोग से मैं तो शैंसे की सत्रो प्रोवेंड करवा सकते हो देखो जी आएसे ना वो ही इसी के लिए अग्याचे देर है ने आसे एसा दो वंद करनों से सरकारें सभी करना बंद वो तो अज आप जैड़नू का ठाप क्रोंद थार अंपर दो खाला फैर्ट वाइन अए वाइन अपर लुत का ला जायो थां मंगर्स आप दर्ना परदर्शन करो मैं भी बैठ जाओंगा आपके साहथ ही रहुगा तो आप आपके सामने लेखे जाएंगे और आज ही भी जाओंगे